नमस्कार, मैं दिनेश कुमार। देखो 22 तारीख को आपकी ज्योग्राफी की होने वाली एग्ज़ाम के लिए हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है वो लेके हैं। मतलब बोर्ड द्वारा निर्धारित है, कुछ model paper आपको है वो आपके सामने लेके आए हैं। तो इस model paper को आप ध्यान से देखिएगा और ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि इसी तरीके से आपका है वो बोर्ड के अंतर्गत है वो पेपर है वो आता है या फिर पूछा जाता है। तो चलते हैं हम हमारे प्रश्नों की तरफ। सबसे पहला जो प्रश्न है वो हमारा, सबसे पहला प्रश्न है, संभववाद के प्रेरणा है वो कौन है? तो संभववाद के प्रेरणा है वो प्रोफेसर विडाल डी ला ब्लास। तो संभववाद के प्रेरणा कौन है? प्रोफेसर विडाल डी ला ब्लास, ये संभववाद के प्रेरणा है वो माने जाते हैं। दूसरा प्रश्न है हमारा, ये परिभाषा है, मानव भूगोल मानव समाज एवं धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। मानव भूगोल मानव समाज एवं धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है, ये कथन है वो किसने कहा था? मतलब ये कथन है वो किसका है? तो ये जो परिभाषा दी थी वो दी थी फ्रेडरिक फ्रेडरिक रेटजेल ने। हाँ, और एक बात और, इन प्रश्नों को आप अपने खुद से भी प्रयास है वो कीजिएगा, और हाँ हमें कमेंट्स करके जरूर बताइए कि आपने कितने प्रश्न है, कितने प्रश्नों का उत्तर है वो हमें सही है वो दिया है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, तो ये परिभाषा है वो किसने दी थी? फ्रेडरिक रेटजेल ने। नेक्स्ट प्रश्न है, कार्यशील जनसंख्या से आप है वो क्या समझते हैं? तो कार्यशील जनसंख्या, तो कार्यशील जनसंख्या है वो पंद्रह वर्ष से लेकर पंद्रह वर्ष से मतलब पंद्रह से उनसठ आयु वर्ग के, पंद्रह से उनसठ आयु वर्ग के, चाहे स्त्री हो या फिर पुरुष हो, चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, वो विभिन्न आर्थिक क्रियाकलापों में संलग्न है वो रहते हैं। उसको हम क्या, किस नाम से जाना जाता है? कार्यशील जनसंख्या के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, न्यून मानव विकास श्रेणी में, न्यून मानव विकास श्रेणी में किन्हीं दो देशों के नाम है वो बताइए। तो न्यून मानव विकास श्रेणी के अंतर्गत मुख्य रूप से मैं आपको इसके चार पाँच देशों के नाम बता देता हूँ, जिसमें से आपके दे रखा है कि मतलब दो देशों के नाम है वो बताने हैं। तो जैसे चाड हुआ, कांगो हुआ, म्यांमार हुआ, रवांडा, सूडान, इथोपिया, अफगानिस्तान आदि कई देश है वो इसके अंतर्गत है वो मतलब ज़ीरो से पाँच है वो, ज़ीरो से पाँच वर्ष ज़ीरो से पाँच कम है वो मानव विकास श्रेणी के अंतर्गत है वो सम्मिलित है वो किया जाता है। और अगर मानव विकास श्रेणी के अंतर्गत प्रथम स्थान देखा जाए तो वो किसका है? प्रथम स्थान है वो नॉर्वे का है। और हमारे भारत का, और हमारे भारत का है वो बीसवां स्थान है वो माना जाता है। तो प्रथम स्थान है वो किस, किसका है? प्रथम स्थान है वो नॉर्वे का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पांचवा, महानगर है वो किसी को, किसे कहा जाता है? मतलब महानगर है वो किसे कहते हैं? तो महानगर है वो 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों को किस नाम से जाना जाता है? महानगर के नाम से जानते हैं। 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले, 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों को महानगर के अंतर्गत है वो सम्मिलित है वो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका छठा, गंदी बस्तियों की किन्हीं दो समस्याओं को वो बतानी है। मतलब गंदी बस्ती की है वो कौन कौन सी समस्या है वो पाई जाती है, उनमें से आपको दो समस्या है वो बतानी है। ये प्रश्न मैं आपके खुद के प्रयास के लिए छोड़ रहा हूँ और हाँ, हमें इन, इस प्रश्न का कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइए कि गंदी बस्तियों की क्या-क्या समस्या है वो पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, पंचम व्यवसाय में कौन-कौन से क्रियाकलाप है वो सम्मिलित है वो किए जाते हैं? तो पंचम व्यवसाय के अंतर्गत मुख्य रूप से एक तो कार्यकारी निर्माणकर्ता, कार्यकारी निर्माणकर्ता, दूसरी है अनुसंधानकर्ता, अनुसंधानकर्ता, तीसरी है आपकी कानून एवं तकनीकी सलाहकार। पंचम व्यवसाय के अंतर्गत मुख्य रूप से इन को सम्मिलित वो किया जाता है। किनको? एक तो कार्यकारी निर्माणकर्ता, दूसरा है अनुसंधान सरकार, तीसरा है कानूनी या फिर तकनीकी सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किन्हीं दो नवीनीकरण संसाधनों के नाम है वो लिखने। तो नवीनीकरण संसाधन मतलब ये अपनी प्रजनन क्षमता से वंश वृद्धि कर है वो नवीनीकरण संसाधन है वो कहलाते हैं। जैसे वंश वृद्धि के लिए एक तो मानव हो गया, एक पशु हो गया, जीव जंतु, सौर ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा आदि कई तरीके के है वो नवीनीकरण संसाधनों के अंतर्गत है वो पाए जाते हैं। या फिर हम इसको इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि जिन संसाधनों का एक बार उपयोग होने के बाद दोबारा भी उसको काम में लिया जाता है, हम उसको क्या कहते हैं, नवीनीकरण संसाधन के रूप में जाना जाता है। मतलब जिन संसाधनों का अभी अभी उपयोग किया जा रहा है उसको नवीनीकरण संसाधन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्चक्रण से आप क्या समझते हैं? तो पुनर्चक्रण जैसे मतलब कोई धातु होती है तो उसको स्क्रैच करते हैं या फिर उसको रगड़ते हैं या फिर कतर कर या फिर गलाकर पुनः प्रयोग के अंतर्गत है वो लिया जाता है। मतलब किसी धातु को गलाकर पुनः उपयोग में लिया जाता है, उसको क्या, किस नाम से जाना जाता है, हम उसको पुनः चक्र के नाम, पुनः चक्रण के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना है वो कब हुई थी? तो परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना है वो सन 1948 के अंतर्गत है वो हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भारत के क्षेत्रफल को कितने वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत है वो बांटा गया है? तो भारत का क्षेत्रफल है वो बताना है। तो बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ, बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर ये भारत का क्षेत्रफल है वो बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, प्रधानमंत्री आवास योजना के दो उद्देश्य है वो बताने हैं। तो प्रधानमंत्री आवास योजना के कौन-कौन से उद्देश्य हैं ये भी आपको है वो कमेंट्स बॉक्स में हमें जरूर है वो बताना है। तो इस प्रश्न का उत्तर भी आप अपने खुद के प्रयास से है वो दीजिएगा, प्रधानमंत्री के कौन-कौन से। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान में लिंगानुपात कम होने के कोई दो कारण हैं वो बताने हैं। तो राजस्थान के अंतर्गत लिंगानुपात कम होने के दो कारण हैं वो बताने हैं। पहला कारण है आपका मातृत्व बोझ, दूसरा कारण है आपका दहेज के लिए हत्या, और अगर तीसरा कारण भी देखा जाए तो स्वास्थ्य सेवाओं की कमी, चौथा कारण है शिक्षा की असुविधा का अभाव। ये मुख्य रूप से है वो राजस्थान के अंतर्गत लिंगानुपात कम होने के कारण है वो माना जाता है। तो सबसे पहला जो कारण है वो आपका यही माना जाता है कि मातृत्व बोझ, और दूसरा जो कारण माना जाता है वो दहेज के लिए हत्या। नेक्स्ट प्रश्न है आपका। अब यहाँ से आपके हैं, वो दो नंबर के हैं, वो प्रश्न है वो चालू हो गए। इतनी देर तो हम एक नंबर के मतलब छोटे क्वेश्चन देख रहे थे, एक नंबर वाले। अब यहाँ से दो नंबर के क्वेश्चन है वो आपके है। तो पहला पर, नेक्स्ट तो दो नंबर का पहला प्रश्न है आपका, बुशमैन जनजाति के आर्थिक क्रियाकलापों को आपको समझाना है। तो बुशमैन जनजाति के आर्थिक क्रियाकलाप वो मैं बता देता हूँ आपको। तो बुशमैन जनजाति के आर्थिक क्रियाकलाप जैसे एक तो है आखेट करना, दूसरा है भोजन, तीसरा है वस्त्र, चौथा है निवास गृह। ये मुख्य रूप से बुशमैन जनजाति के आर्थिक क्रियाकलाप है वो है। तो इसको समझाना है वो आप इस प्रश्न का उत्तर आपको दूसरे लेसन के अंतर्गत है वो मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, तीर व तारा। तीर व तारा ग्रामीण अधिवासियों के प्रतिरूप को, प्रतिरूप का चित्र है वो बनाना है। तो सबसे पहले तीर अधिवास, तीर अधिवास है वो इस तरीके से है वो पाए जाते हैं, मतलब इनके यहाँ पे ग्रामीण बस्तियों का निर्माण है वो होता है। दूसरा है तारा, जो तारे जैसी आकृति के अंतर्गत अधिवासों का निर्माण होता है उसको हम तारा प्रतिरूप के नाम से जानते हैं। देखो तीर अधिवास, जिन अधिवासों में या जिन ग्रामीण क्षेत्रों के अंतर्गत तीर नुमा आकृति के अंतर्गत बसे हुए मकानों की संख्या या फिर अधिवासों को क्या कहते हैं, तीर प्रतिरूप के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से आपका तारा प्रतिरूप है कि जिस प्रकार के अधिवासों में या फिर ग्रामीण क्षेत्रों के अंतर्गत या फिर या फिर ग्रामीण क्षेत्रों में तारे नुमा आकृति के अंतर्गत बसाए गए अधिवासों को क्या कहते हैं, तारा प्रतिरूप के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, स्थानांतरणशील कृषि की समालोचना है वो कीजिए। तो स्थानांतरणशील कृषि को हम झूमिंग कृषि के नाम से भी जानते हैं। ये झूमिंग कृषि है वो आदिवासी या फिर आदिम जनजाति द्वारा वनों को जलाकर खेत है वो बनाए जाते थे, जो दो तीन वर्ष तक खेतों में कृषि है वो की जाती थी एवं उर्वरा एवं उर्वरकता कम होने के होने पर इस स्थान को है वो छोड़ दिया जाता है या फिर यहाँ पे इस स्थान पर बदल कर खेती है वो की जाती है। मतलब दो तीन वर्ष बाद में है यहाँ पे खेती है वो की जाती है और दो तीन वर्ष खेती करने के बाद ये क्या करते हैं कि इस स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर वो चले जाते हैं और वही नए सिरे से जैसे वनों का विनाश करना, भूमि उपजाऊ वनों का विनाश या फिर लक, वनों का विनाश हुआ या फिर वनों को जलाकर है वो खेत है वो तैयार है वो किए जाते हैं। तो यही दोबारा इसी सिरे के अनुसार ये खेती है वो करते हैं, इसीलिए इसको झूमिंग कृषि या स्थानांतरण कृषि के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका साइबर स्पेस इंटरनेट के बारे में आपको बताना है। तो साइबर स्पेस इंटरनेट के बारे में देखो, साइबर स्पेस है वो इंटरनेट है वो एक तरह की क्या है, कंप्यूटरीकृत संचार प्रणाली है वो मानी जाती है, जिसका निर्माण है मतलब यह है वह डब्ल्यू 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 जैसे इंटरनेट द्वारा आवृत है वो मानी जाती है, मतलब वर्ल्ड वाइड वेब के द्वारा है ये इंटरनेट के द्वारा है वो मानी जाती है। समकालीन आर्थिक और सामाजिक कार्यों को ईमेल जैसे ईमेल, ई वाणिज्य, ई शिक्षा, ई प्रशासन के माध्यम से कार्य करने की सुविधा प्रदान है वो करती है। कौन? साइबर स्पेस इंटरनेट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, प्रशुल्क एवं व्यापार महासमझौते से आप है वो क्या समझते हैं? तो प्रशुल्क व्यापार या फिर महासमझौता व्यापार के बारे में आपको बताना है। तो देखो, विश्व का पहला विशाल अंतर्राष्ट्रीय समझौता है वो कब हुआ था? विश्व का पहला, विश्व का पहला विशाल अंतर्राष्ट्रीय समझौता है वो 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को छियानवे देशों के द्वारा है वो हुआ था। छियानवे देशों के द्वारा है वो किया गया था। तो 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ था, जो कितने देशों के मध्य हुआ था? छियानवे देशों के मध्य। परंतु अगर इसको देखा जाए तो एक एक उन्नीस सौ अड़तालीस से यह है वो लागू किया गया था और एक एक उन्नीस सौ पिचानवे को इसे है समाप्त वो कर दिया गया था। किसको? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को समाप्त वो कर दिया गया था। क्यों समाप्त कर दिया गया था? क्योंकि आचार संहिता मुक्त व्यापार और उदारीकरण की संस्था है वो थी, क्योंकि यह आचार संहिता मुक्त व्यापार उदारीकरण की संस्था है वो थी, इसीलिए इसको समाप्त वो कर दिया गया था। देखो, लागू कब किया गया था इसको? 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को तो लागू किया गया था। कितने देशों के मध्य? छियानवे देशों के मध्य। और समाप्त कब किया गया था? एक एक उन्नीस सौ पिचानवे को समाप्त वो कर दिया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अम्लीय वर्षा के दो कारण है वो लिखने हैं। तो अम्लीय वर्षा के दो कारण हैं वो बताइए। तो पहला जो कारण है इसमें जैसे वर्षा जिसके अंतर्गत कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड एवं नाइट्रोजन ऑक्साइड आदि गैसें वो पानी के साथ क्या करती है, वर्षा है वो करती है।
जिसका पीएच मान कितना होता है? ज़ीरो पॉइंट मतलब सात प्रतिशत है वो होता है। पीएच मान कितना होता है? सात प्रतिशत। तो पहला जो कारण है कि जल का पीएच मान है वो सात प्रतिशत होता है। दूसरा कारण है कि जल में carbon dioxide carbon dioxide, sulphur dioxide side एवं नाइट्रिक ऑक्साइड आदि गैसें का मिश्रण है वो होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में नगरीय जनसंख्या वृद्धि के कोई चार कारण है वो बताने हैं। मतलब भारत के अंतर्गत नगरों के अंतर्गत जनसंख्या सबसे ज्यादा है वो क्यों पाई जाती है, उसके कोई चार कारण है वो आपको बताने हैं। तो सबसे पहला है शिक्षा का प्रसार है वो नगरों के अंतर्गत अधिक होता है, इसलिए जो गाँव के लोग हैं वो नगरों की ओर पलायन है वो करते हैं। दूसरा है औद्योगिकरण के द्वारा भी गाँव के लोग हैं वो नगरों की ओर पलायन करते हैं। तीसरा है परिवहन व संचार के साधन के द्वारा भी। और चौथा है नगरों में गाँवों की अपेक्षा अधिक सुविधाएँ है वो मिलती है। इसी कारण से भारत में नगरीय जनसंख्या है वो दिन प्रतिदिन भारत में नगरीय जनसंख्या के अंतर्गत दिन प्रतिदिन वृद्धि है वो होती जा रही है। नेक्स्ट प्रश्न है, वन संसाधन के महत्व की विवेचना है वो आपको करनी है। तो वन संसाधन के महत्व की विवेचना, देखो सभ्यता का विकास, सभ्यता का विकास शुष्कता और रोकथाम, मरुस्थल विस्तार पर रोकथाम, रोजगार का आश्रय वो हमें किससे मिलता है? वन राष्ट्रीय संपत्ति, प्रत्यक्ष लाभ या फिर अप्रत्यक्ष लाभ वो हमें वनों से ही प्राप्त है वो होते हैं। देखो वन संसाधन के महत्व की क्या विशेषता है? देखो इसके अंतर्गत सभ्यता का विकास होता है, शुष्कता पर रोकथाम, रोकथाम मरुस्थल विस्तार पर रोकथाम, रोजगार का आश्रय, वन राष्ट्रीय संपत्ति और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लाभ वो प्राप्त होता है। इसके बाद आपके बाईसवां प्रश्न है, दिए गए संसार के मानचित्र के अंतर्गत निम्न बिंदु को दर्शाना है। एक तो केप टाउन, एक हांगकांग, एक सैन फ्रांसिस्को, एक पर्थ। ये निम्न बिंदु को दर्शाना है आपको, हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर इसको दर्शा के है वो बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए भारत के मानचित्र के अंतर्गत निम्न बिंदु को दर्शाना है, जैसे जमशेदपुर, सलेम, विजय, विजयनगर, विशाखापट्टनम, इनको है वो दर्शाना है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए राजस्थान के मानचित्र को अंतर्गत दर्शाना है, जैसे भरतपुर, जैसलमेर, नागौर और सिरोही, इनको दर्शाना है। फिर बाद में नेक्स्ट प्रश्न है, जनसंख्या वृद्धि रोकने के लिए कोई तीन सुझाव है वो देने हैं। तो जनसंख्या को किस प्रकार से हम रोकते हैं उसके तीन सुझाव है वो आपको देना है। सबसे पहला है विवाह की आयु के अंतर्गत वृद्धि करना, दूसरा है परिवार कल्याण कार्यक्रम, तीसरा है शिक्षा का प्रसार, चौथा है सामाजिक जागरूकता और एक पांचवा और है वो है उत्पादन के अंतर्गत वृद्धि। इन पाँच में से आपको तीन सुझाव है वो इसके अंतर्गत है वो बताने। कौन कौन सा कि जनसंख्या वृद्धि के कौन को रोकने के लिए क्या क्या उपाय है वो किए गए हैं। हम यहाँ पे तीन नहीं मान के बल्कि मान लेते हैं कि जनसंख्या वृद्धि को रोकने के लिए क्या क्या सुझाव है वो दिए गए। तो मुख्य रूप से पाँच सुझाव बता देता हूँ मैं आपको। पहला सुझाव है विवाह में वृद्धि, दूसरा है परिवार कल्याण कार्यक्रम, तीसरा है शिक्षा का प्रसार, चौथा है सामाजिक जागरूकता और पांचवा है उत्पादन के अंतर्गत वृद्धि। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रादेशिक नियोजन से आप क्या समझते हैं और भारत में प्रा, भारत में प्रादेशिक असंतुलन को है वो समझाना है आपको। प्रादेशिक प्रादेशिक नियोजन वाला आपको पृष्ठ संख्या देखा जाए तो वह 255 और 256 के अंतर्गत है वो मिल जाएगा। इस प्रश्न का आंसर है वो आपको 255 और 256 पेज नंबर पे है वो मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व में चलवासी पशुचारण वाले क्षेत्रों की आर्थिक दशा सुधारने के लिए कोई तीन सुझाव देने हैं। तो विश्व के अंतर्गत चलवासी पशु सुधारने के लिए सबसे पहला है चलवासी की जगह व्यापारिक पशु पशुचारण है वो करना है। सबसे पहला चलवासी की जगह किसको करना है? व्यापारिक पशुचारण। दूसरा है पशुचारण की जगह कृषि कार्य है वो करना है। तीसरा है स्थायी निवास बनाकर अन्य आर्थिक व्यवसाय भी क्या है वो करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइपलाइन परिवहन से के क्या लाभ है? पाइपलाइन परिवहन के क्या लाभ है और पश्चिम भारत में पाइपलाइन परिवहन रोकने के लिए क्या क्या है वो किए गए हैं, रोकने के क्या क्या प्रयास है वो किए गए। तो पाइपलाइन परिवहन के देखो, पाइपलाइन एक वो सस्ता परिवहन, सस्ता व सुगम परिवहन है वो माना जाता है। ऊर्जा की बचत भी होती है पाइपलाइन के द्वारा और समय की बचत भी होती है। प्रदूषण भी कम होता है, प्रदूषण भी कम होता है और बिजली उत्पादकों के अंतर्गत भी पाइपलाइन के द्वारा है वो वृद्धि है वो होती है। और कारखानों की स्थापना भी मुख्य रूप से पाइपलाइन के द्वारा ही की जाती है, पाइपलाइन परिवहन के द्वारा है वो की जाती है।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाँ, ये प्रश्न आप जरूर से याद कर लेना जनसंख्या वाला, क्योंकि ये मोस्ट प्रश्न है, ये जनसंख्या वाला प्रश्न है वो हर साल है वो पूछा जाता है परीक्षा के अंतर्गत। तो जनसंख्या घनत्व से आप क्या समझते हैं? निम्न कारकों के आधार पर विश्व में जनसंख्या घनत्व में अंतर को उदाहरण सहित है वो समझाना है। तो भौतिक कारक को समझाना है, एक आर्थिक को और एक सामाजिक को, इन तीन कारक को मुख्य रूप से आपको वो समझाना है। तो जनसंख्या घनत्व है, सबसे पहले जनसंख्या घनत्व देख लेते हैं। तो जनसंख्या घनत्व है वो प्रति इकाई क्षेत्र के अंतर्गत निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या को जनसंख्या व क्षेत्र के अनुपात के अंतर्गत है वो दर्शाया है वो जाता है। तो जनसंख्या घनत्व किसे कहा जाता है कि जनसंख्या घनत्व है प्रति इकाई क्षेत्र में निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या, इसमें जनसंख्या व क्षेत्र का अनुपात वो दर्शाया जाता है, इसीलिए हम इसको जनसंख्या घनत्व है वो कहते हैं। तो ये जो मुख्य रूप से तीन बिंदु है, इन तीन बिंदु के आधार पर आपको जनसंख्या घनत्व है वो ज्ञात है वो करना है। तो इस प्रश्न का भी उत्तर देने का आप खुद से ही प्रयास है वो कीजिएगा। ये आपको 24 और 26 नंबर पेज पर है वो मिल जाएगा, 24 नंबर पेज 26 नंबर पेज पे मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है लास्ट आपका, राजस्थान की सिंचाई सुविधाओं हेतु विकास के लिए क्या-क्या सुझाव वो दिए गए हैं? तो राजस्थान की सिंचाई सुविधाओं के विकास के लिए जैसे जल संरक्षण पर जोर देना, नदी बेसिनों का नियोजन करना, बूंद बूंद सिंचाई योजना पर बल देना, और एक और आपकी योजनाओं का क्रियान्वयन प्रभावी तरीकों से करना, और एक एनीकट का निर्माण है वो करना। इस प्रकार से आपकी राजस्थान के अंतर्गत सिंचाई सुविधाओं का विकास है वो किया गया है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।